Hello friends, welcome back to my channel learn coding with Bhai. Now last class में आपने पढ़ा था यूज कॉल बैक, हम React Hooks की बात कर रहे हैं। तो नाउ इस क्लास में हम पढ़ेंगे useRef. useRef बेसिकली क्या होता है कि React हुक का एक और हुक है जिसको हम यूज करते हैं। ये बेसिकली क्या करता है, इसको हमें कहाँ यूज करना चाहिए, क्यों हमें इसकी रिक्वायरमेंट पड़ी, ये सारी चीज़ें हम सीखेंगे learn coding with Bhai. Now simple हम आपको यहाँ पे दो एग्जाम्पल क्रिएट करेंगे और आपको बताएंगे कि उसके हम क्या-क्या बेनिफिट्स हैं, क्या-क्या नुकसान हैं, कहाँ हमें यूज करना चाहिए। सबसे पहले हम यूज कर पता कर लेते हैं कि useRef है क्या। useRef बेसिकली क्या है कि it can be use to a store a mutable value that does not cause a re-render when updated. It can be used to access a DOM element directly. Basically आप ना यहाँ पे डोम का जो एलिमेंट है उसको डायरेक्टली भी इसके थ्रू एक्सेस कर सकते हो, और जो आपको ये useRef आपकी म्यूटेबल एक को वैल्यू देता है ऑब्जेक्ट, और आपका ना जब तक ये लाइफ साइकिल रहता है React का, का एक component का, तब तक आपके पास वो अवेलेबल रहता है। बेसिकली क्या होता है, useRef जो आपको म्यूटेबल वैल्यू देता है वो एज ए ऑब्जेक्ट होता है, और उसमें डॉट जो करंट होता है, करंट में आपको सारी प्रॉपर्टी मिल जाती हैं। उसके थ्रू आप यूज करके अपनी एप्लीकेशन में कुछ आपने चेंज करना हो, रूल लगाना हो, लॉजिक करना हो, तो वहाँ पे हम यूज करते हैं। तो चलिए हम एग्जाम्पल के साथ देखते हैं। मैं क्या करता हूँ, एक एस आर सी के अंदर एक फोल्डर बना दिया useRef components, और इसमें मैं एक इंडेक्स डॉट फाइल बना देते हैं, index dot J S. Same हमारा वही है, हम पहले React को इंपोर्ट करेंगे, React from from sorry F R O M from React. हम, मैंने, हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक अपना कॉन्स्ट बना लेंगे, useRef components. मैंने components बना लिया। सिंपल लॉजिक के साथ हम समझाएंगे आपको, ज़्यादा कोई कॉम्प्लेक्स नहीं होना रिटर्न, क्योंकि बेस सिर्फ हमें बेसिक क्लियर करना है। यूज़ तो आप अपनी एप्लीकेशन के साथ कर सकते हो जैसे आपकी रिक्वायरमेंट आएगी आपको। मैं एक हैशटैग ले लेता हूँ, क्या यूज़ करना हमें, useRef components एग्जाम्पल। ठीक है भाई, हमने ये रिटर्न करा दिया। सॉरी, यहाँ पे ना React फ्रैगमेंट ले लेते हैं, क्योंकि हमें इसके पैरेलल और भी एलिमेंट्स लेके आने हैं। तो useRef components को मैंने यहाँ पे एक्सपोर्ट करा लेता हूँ मैं, एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट, और आपका अब useRef component को मैं ऐप डॉट जे एस में कॉल करा लेते हैं, imports from कौन सा फोल्डर है आपका, useRef. देखो बेसिकली ज़्यादा कुछ नहीं है, सिर्फ मैंने ये क्रिएट सी एल आई से एप्लीकेशन बनाई है बस, मतलब कि N P X create React app slash आपकी ऐप का नाम, जिस नाम से आपने बनानी हो। मैंने इसको सेव किया। अब हम देखते हैं हमारे पेज पे क्या है। देखो भाई इतना बड़ा टाइटल आ गया। पहले हमारा टेक्स्ट है learn coding with Bhai, उसके बाद मैंने एच वन टैग यूज किया था, useRef component एग्जाम्पल। ये मैंने कंसोल ओपन कर रखा है ताकि हम कंसोल में जो भी प्रिंट कराएं आप यहाँ पे देख चल सको कि हमारा component री रेंडर हुआ है। मैं क्या करता हूँ कि इंडेक्स में जाके ना यहाँ पे कंसोल लगा लेते हैं हम, कि मुझे पता चलता रहे कि मेरा component कितनी बार रीलोड हुआ है, कितनी बार री रेंडर हुआ है। My useRef components re render, re render मेरा मैंने यहाँ पे लगा लिया, ठीक है। अब देखोगे आ गया ना my useRef component re render. मैं क्या करता हूँ यहाँ पे हम एक छोटा सा एक चीज़ लगा देते हैं यहाँ पे। क्या भाई, मैंने एक इनपुट बॉक्स लिया, उसकी एक हम वैल्यू डिफाइन करेंगे और ऑन क्लिक पे क्या करेंगे, फंक्शंस बनाएंगे। ए, मैंने करा दिया const C O N S T const, और कॉन्स्ट पे मैंने वैल्यू एंड सेट वैल्यू, तो मैंने क्या किया, यूज स्टेट यूज करते हैं यहाँ पे हम, यूज स्टेट, कोई भी हम यूज स्टेट में मैंने इसको ब्लैंक छोड़ देते हैं अभी फ़िलहाल, ठीक है। वैल्यू, वैल्यू मेरी क्या हो, जो मेरी इनपुट जाए। अब सेट वैल्यू में हम क्या करें, मैंने यहाँ पे एक कॉल बैक फंक्शंस ले लिया है और इसके अंदर मैंने सेट करा दिया है E dot target dot values. बस अब देखते हैं हमारा component री रेंडर हुआ, ये मेरी वैल्यूज़ आ गई। ओहो कुछ यहाँ पे चेंज हुआ है, ऑन क्लिक नहीं ऑन चेंज आएगा, ऑन चेंज। पेज को रीलोड किया मैंने, हाँ जी ऑन चेंज हो गया मेरा। अब देखो मैंने क्या किया, हेलो React, देखो जितनी बार भी मैं चेंज कर रहा हूँ तो मेरा component रीलोड हो रहा है, री रेंडर हो रहा है React js कंसोल में देखो, ठीक है, यानी कि मेरा एक काम कर रहा है। अब नेक्स्ट मैं क्या करता हूँ, मैंने एक बी आर टैग लिया यहाँ पे, मैं यहाँ पे पी में प्रिंट कराता हूँ टेक्स्ट एक, हम देखो my count number is मैंने यहाँ पे काउंट वेरिएबल बनाना है मुझे, काउंट। अब आप बोलोगे ये काउंट कहाँ से आया? काउंट अभी हम यहाँ पे बना लेते हैं, const C O N S T const के अंदर मेरा काउंट एंड सेट काउंट। ना कोड लिखते लिखते मुझे कोड याद हो गया है, बहुत अच्छी प्रैक्टिस है ये। कोड करते करते रहो और आपका कोड याद रहेगा आपको। ये मैंने यहाँ पे डिफाइन कर लिया काउंट। अब हम चेक करेंगे तो काउंट की वैल्यू तो मेरी ब्लैंक है, कुछ भी नहीं आई। ठीक है भाई, अब देखो जादू, यूज इफेक्ट यूज करता हूँ मैं, ठीक है। यूज इफेक्ट के अंदर कॉल बैक हमारा जाएगा, आप लोगों को पता है ही। मैंने यहाँ पे क्या किया, सेट काउंट कर दिया। क्या सेट काउंट किया कि भी जो मेरी काउंट की वैल्यू हो उसमें प्लस वन कर दो। लाइफ साइकिल मेथड में ऐसे यूज करते हैं। देखो नॉट ए नंबर आया है, क्यों? क्योंकि इसको नंबर ही नहीं मिला, मैंने इसको ब्लैंक असाइन किया है। चलो पेज को हम रीलोड कर लेते हैं एक बार। पेज को मैंने रीलोड किया। अब उसके बाद मैं my count not a number, क्योंकि मैंने इसको यहाँ पे ब्लैंक डिफाइन किया है, इसको नॉट ए नंबर मैंने यहाँ पे जीरो कर देता हूँ। मैंने सेव किया, देखो कैसे हो रहा है, कैसे बढ़ रहा है नंबर, ये मेरा लाइफ साइकिल मेथड चल रहा है, कैसे बढ़ रहा है, देखो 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 भाई, रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा, नहीं रुक रहा है, रुक ही नहीं रहा है, रुक ही नहीं रहा, इन्फिनिटी लूप लग गया यहाँ पे। अब इसको रोकने के लिए मैंने क्या किया, वापस इसको हटा के ब्लैंक कर दिया कि भी एक बार चल के एरर मार के बंद हो जाएगा। बंद हो गया। अब आप सोचोगे कि इन्फिनिटी लूप कैसे चला, देखो मैं समझाता हूँ कैसे चला। मैंने क्या किया, जीरो डिसाइन किया, काउंट की वैल्यू क्या हो गई मेरी, जीरो होगी बाय डिफ़ॉल्ट, और काउंट मैंने कहाँ कॉल कर रखा है, यहाँ पे। अब उसके बाद क्या हुआ, मेरा यूज इफेक्ट चला, यानी कि मेरा लाइफ साइकिल मेथड चला। अब जैसे लाइफ साइकिल मेथड चला, इसने क्या किया, सेट काउंट, सॉरी काउंट की यहाँ पे स्पेलिंग गलत है, सी ओ एन टी है, सी ओ यू एन टी होनी चाहिए, पर कोई दिक्कत नहीं, आप ध्यान रखना। सेट काउंट, सेट काउंट में मैंने क्या किया, काउंट प्लस वन कर दिया। अब जैसे ही इसने काउंट प्लस वन किया तो मेरी काउंट की वैल्यू चेंज हो गई। और जब भी हमारी स्टेट में कोई भी वैल्यू अपडेट होती है तो हमारा लाइफ साइकिल मेथड चलता है। तो फिर से लाइफ साइकिल मेथड चला, उसके बाद फिर इसने कर दिया प्लस वन, फिर से चेंज हो गया काउंट, फिर से मेरा लाइफ साइकिल चला मेथड, फिर से इसने काउंट प्लस वन किया, फिर से मेरा लाइफ साइकिल मेथड चला। तो जिसकी वजह से मेरा ये चल रहा है, इन्फिनिटी लूप में आ गया। और देखो मेरा कितनी बार ये कंपोनेंट री रेंडर हो रहा है, सारा कंसोल में प्रिंट होता जा रहा है, होता जा रहा है भाई, सब कुछ होता जा रहा है। ठीक है, मैंने क्या किया, मैं यहाँ पे ब्लैंक डाल देता हूँ एरे डिपेंडेंसीज।
लो भाई, अब पेज को रीलोड किया मैंने, देखो फिर भी मेरा ये वन आया, जीरो नहीं आया, जबकि डिफाइन तो मैंने ये किया था ना। क्यों, क्या हुआ यहाँ पे, इसने प्लस वन किया, लाइफ साइकिल मेथड मेरा चला और काउंट क्या था हमारा, जीरो था, तो इसने प्लस वन करके स्टॉप हो गया, इसलिए ये मेरा टू टाइम्स चला। मुझे क्या करना है यहाँ पे भाई, अब हम यहाँ पे कि मुझे यहाँ पे ऐसे नहीं करना कि भी सेट काउंट मेरा वन भी आ गया और ये भी हो गया चेंज। अब ऐसे कैसे, अब मैं क्या करता हूँ, सपोज करो, देखो मैंने क्या किया, React js ये भी मेरा चल रहा है और मेरा component री रेंडर हो रहा है। पहले हम क्या करते हैं, इसको हटा देते हैं यहाँ से, ठीक है। अब आपका इन्फिनिटी लूप में चल रहा है। अब पहले मैं आपको इसको स्टॉप करना बताऊंगा कि हम इसको स्टॉप कैसे कर सकते हैं useRef के थ्रू। चलिए मैंने इसको ब्लैंक कर दिया यहाँ पे और इसको पेज को रीलोड किया ताकि मेरा ब्राउज़र हैंग ना हो। नोट ए नंबर आ गया, ठीक है, जीरो साइन किया। अब मैं क्या करता हूँ, मैं इसी को ही कमेंट आउट कर लेता हूँ, मुझे यहाँ पे स्टेट नहीं चाहिए, ठीक है। अब आप बोलोगे स्टेट नहीं चाहिए तो आप वैल्यू कहाँ से लाओगे, अपडेट कहाँ से करोगे, वो हम useRef के थ्रू करेंगे। Const is equal to sorry count, जो कि हमारा वेरिएबल है, इसको मैं यूज़ कर लूँगा useRef, और useRef मैंने इंपोर्ट किया, यहाँ पे मैंने इसको जीरो डाल दिया, useRef मेरा यहाँ पे भी इंपोर्ट हो गया है। अब काउंट की वैल्यू क्या आ गई मेरी, जीरो होगी इनिशियल। अभी हम इसको भी हटा देते हैं, इसकी रिक्वायरमेंट नहीं है अभी हमें। देखो पेज मैंने रिलोड किया, मैसेज आ रहा है, एरर आ रहा है। क्यों एरर आ रहा है? क्योंकि मैंने काउंट वेरिएबल है useRef यूज किया और काउंट मेरा यहाँ पे मैंने प्रिंट कराया हुआ है। तो पहले हम काउंट को यहाँ से हटा देते हैं, इसकी एरर कर रहा है, देखो मेरा चल गया ना। अब हम देखते हैं कि काउंट की वैल्यू क्या है। तो कुछ नहीं करना, मैं अगर काउंट को रेंडर करा दूँ यहाँ पे काउंट, मुझे क्या मिलेगा? देखो ये मिला ना, मेरा काउंट मिल गया। मुझे यहाँ पे मिला करंट, यानी कि ऑब्जेक्ट मिला एक म्यूटेबल और उसमें करंट नाम से है, और करंट की वैल्यू क्या है, जो मैंने इनिशियल वैल्यू डिफाइन की थी, यानी कि जीरो। तो यानी कि मेरा जो काउंट डॉट करंट है वो वैल्यू यहाँ पे आएगी। तो मैंने क्या किया, काउंट डॉट करंट, भाई ये वैल्यू आएगी मेरी यहाँ पे। देखो आगे मेरी वैल्यू अब ये जीरो। अब मुझे क्या करना है, मुझे करंट डॉट काउंट की वैल्यू चेंज करनी है जितनी भी बार मेरा component री रेंडर हो, और वो हम कहाँ यूज करते हैं, यूज इफेक्ट में, लाइफ साइकिल मेथड में, मुझे पता चल जाएगा। तो चलिए अब हम यहाँ पे यूज करते हैं। क्या यूज करेंगे हम, जो मेरा काउंट है, काउंट की क्या, जो करंट की इसकी वैल्यू है क्या हो, जो मेरा काउंट है, काउंट के करंट करंट प्लस में वन वैल्यू हो जाए। ये कॉन्स्ट हो गया, यहाँ पे मैं काउंट कर देता हूँ, काउंट, यस। पेज को मैंने रीलोड किया, ठीक है। देखो अब ध्यान से, मैंने क्लिक किया, मैंने यहाँ पे लिखा रोहित, देखो ग्यारह बार मेरा री रेंडर हो गया है। Rohit Azad Malik React JS hooks use reference, use reference example. देखो इतने के लिए आप, मैंने इतना टेक्स्ट लिखा है यहाँ पे, और इसके लिए मेरा ये फिफ्टी बार री रेंडर हो गया है। तो यहाँ पर देखो आपकी करंट की आपको वैल्यूज़ मिल रही हैं अपडेट होके। तो एक तो हमारा यहाँ पे useRef काम आता है बहुत ज़्यादा, मुझे पता चल गया मेरा components कितनी बार री रेंडर हुआ है लाइफ साइकिल मेथड के थ्रू। ये तो था आपका पहला एग्जाम्पल। अब नाउ अब हम एक और एग्जाम्पल यूज करते हैं यहाँ पे। मैं इसको कर देता हूँ यहाँ पे क्लियर। अब उसके बाद एक हम नेक्स्ट यूज करते हैं कि सपोज करो क्या भाई कि मैं एक बटन और बना देता हूँ यहाँ पे, अपना एक बटन ले लेते हैं, बटन, मैंने बटन लिया और बटन पे मैंने किया click to this button, sorry click दे लेते हैं सिर्फ, क्लिक बटन, क्लिक मी, और इस पर मैंने ऑन क्लिक लगा देते हैं, ऑन क्लिक। और ऑन क्लिक पे मैंने क्या किया, हैंडल, हैंडल क्लिक, हैंडल, अबे क्लिक जाना, हैंडल क्लिक, एक फंक्शन बनाया मैंने यहाँ पे। अब मैं देखो क्या करूँगा, एक फंक्शन बनाया मैंने यहाँ पे, ठीक है, यानी कि जब भी मैं इस पर क्लिक करूँगा तो मेरा ये फंक्शन ट्रिगर होगा। आ, कुछ गलत आया क्या, on click, handle click, error क्या आई मेरी दो, कंपाइल में मेरी एरर आई है कुछ दो, एक बार मैं चेक कर लूँ। इंडेक्स डॉक्स में अनएक्सपेक्टेड टोकन बारह बारह पच्चीस लाइन पे, बारह पच्चीस, ओके ये है मेरा भाई, मैंने यहाँ पे फैट एरो डिफाइन नहीं किया, इस वजह से एरर आई थी ये। हाँ परफेक्ट है, इसको वापस से डाउन कर देते हैं। यानी कि जब भी मेरा हैंडल पे क्लिक होगा, मैंने क्या किया, कंसोल डॉट लॉग मैं प्रिंट करा देता हूँ you Y O you click the button, you click button कर देते हैं सिर्फ बटन। चलिए अब हम देखते हैं। अच्छा ये पूरा इसके ऊपर ही आ गया ना, तो एक बी आर और लगाना पड़ेगा यहाँ पे हमें, तो भाई ठीक है, दिखाई दे रहा है। अब हम, मेरा बटन है क्लिक मी, क्लिक किया मैंने, you click the button, button आ गया ना। अब मुझे क्या करना है, इस बटन के क्लिक करने पर ये जो मेरा इनपुट है मुझे इसको एक्सेसिबल करना है, इसकी वैल्यू एक्सेस करनी है, इस पर क्या क्या क्लिक हुआ, क्या इसके ट्रिगर हैं, क्या इवेंट है, वो एक्सेस करने हैं। याद है आपको जब आ-, जब हम जेक्वेरी और जावास्क्रिप्ट यूज करते थे, हम डोम के एलिमेंट को एक्सेस करते थे, document, document dot get element by ID, by class, by tag name, selector query और जे क्वेरी यूज करके हमने डॉलर डॉट द हैश हमारी आईडी डॉट हमारी क्लास हमारा टैग्स हम एक्सेस करते हैं ना उसकी वैल्यूज़ को, तो ऐसे हम यहाँ पे एक्सेस करेंगे। जैसा आप जावास्क्रिप्ट और लाइब्रेरी यूज करते हो, किसको, इनपुट को। अब इनपुट को कैसे एक्सेस करोगे, मैंने क्या किया, जैसे हमारा एक काउंट रैप है, यहाँ पर एक और मैंने काउंट कॉन्स्ट बनाया है, क्या भाई, input input E L E element equal to useRef, और useRef में मैं इसकी वैल्यू फिलहाल भी ब्लैंक है मेरी। अब इसको मैंने क्या किया, यहाँ पे इनपुट पे डिफाइन कर दिया रेफ एट्रीब्यूट के साथ, इनपुट रेफ, तो यानी कि ये मेरे को मिल जाएगा जहाँ पर भी मैं क्लिक करूँगा, जहाँ मैं इसको एक्सेस करना चाहूँगा। अब हैंडल क्लिक पे मैंने क्लिक किया है, तो मैंने हैंडल क्लिक पे क्या किया, इसको हटा के इसको कंसोल में प्रिंट करा के देखते हैं एक बार, इनपुट एलिमेंट्स कि हमें क्या मिलता है इसका। कंसोल क्लियर किया, क्लिक मी, देखो यू क्लिक द बटन और करंट, इसकी करंट आ गया। करंट के अंदर क्या है मेरी, जो मेरा एलिमेंट है उसकी सारी प्रॉपर्टीज, उसके सारे मेथड्स, जैसे इसकी वैल्यूज़ क्या है हमारी, इनपुट आ गया मेरे पास, इनपुट की वैल्यूज़ क्या होंगी, एक्सेस की क्या होंगी इसकी, मतलब जो जावास्क्रिप्ट और जेक्वेरी पास मेथड होते हैं हमारे विंडोज़ के मेथड सारे मिल जाएंगे आपको यहाँ पे। Auto complete, attributes, base URL देखो आ गया इसका, इसकी हमारी टॉप आ गई, विड्थ आ गई, लेफ्ट आ गई, हाइट आ गई, इसके ऊपर क्लास तो कोई नहीं है। और इसके बाद देखो मैं आपको दिखाता हूँ इसका is connected inner H T M L क्या है, इसका इनर टेक्स्ट क्या है, इनर एच टी एम एल क्या है, लेबल्स इसके आ गए, lang, child, class name, input, node name आ गया मेरा, इनपुट है, नोड टाइप आ गया, off side, set height, left parent, body सब आ गई यहाँ से मेरे। देखो ऑन ब्लर आ गया, ऑन कैंसिल आ गया, प्ले आ गया, ऑन चेंज आ गया, ऑन क्लिक आ गया, ऑन क्लोज आ गया, मतलब सारे फंक्शन, माउस ओवर आ गया, माउस ओवर, स्क्रॉल, सब कुछ एक्सेसिबल हो गया।
और मैं इसको एलिमेंट डॉट करंट कर देता हूँ। करंट, करंट में बेसिकली आपका क्या आएगा हम वो चेक करते हैं क्लिक करने पर। क्लिक किया मैंने, इनपुट आ गया मेरा पूरा का पूरा। आप इनपुट की वैल्यू को यहाँ पे एक्सेस कर सकते हो। अब मैं क्या करता हूँ यहाँ पे, मैंने क्या किया भाई, ये मेरे पास मुझे इनपुट मिल गया, ठीक है। मैं इनपुट डॉट स्टाइल लगा लेते हैं एक बार इस पर ना, स्टाइल, स्टाइल डॉट क्या, background colour, B A C C K G R O U N D, background colour, background colour equal to red, ठीक है। हम एक स्टाइल और लगा लेते हैं, क्या, पैडिंग, कि हमारी पैडिंग क्या होगी, स्टाइल डॉट पैडिंग। तो पैडिंग मैंने डाल दी भाई, क्या डाल दी मैंने, पैडिंग दस पिक्सल एंड ट्वेंटी पिक्सल, और फॉन्ट साइज और डाल देते हैं हम, input dot font size, font size मैंने बीस पिक्सल कर दिया। <clears throat> अब हम चेक करते हैं, क्लिक मी, देखो यहाँ पे नज़र रखना, इनपुट में चेंज हो गया, बैकग्राउंड कलर आ गया ना मेरा, चेंज हो गया, क्लिक हो गया, सब कुछ हो गया, चेंज हो रहा है मेरा। देखो पेज को मैंने रीलोड किया फिर से, और आपका देखो क्लिक पे एक्सेसिबल हो गया। ये सारी चीज़ें हैं, इसके आप थ्रू किसी को भी एक्सेस कर सकते हो useRef के थ्रू। ये चीज़ें हैं बेसिकली हमारा useRef, बस इतना ही है। useRef बेसिकली आपकी म्यूटेबल, आपकी करंट म्यूटेबल वैल्यू देता है, इसमें करंट होता है, उसमें आपकी सारी वैल्यूज होती हैं उससे रिलेटेड। सेम आप यहाँ पे डिव भी ले सकते हो, सब कुछ ले सकते हो, डिव के थ्रू भी सब कुछ आप करा सकते हो। फ्रेंड्स बस useRef इतना ही था। Thanks for watching my video. If you like please share, subscribe and press the bell icon, get the new videos. Thanks for watching.